और बढ़िया है बच्चों, आज शुरू करेंगे हम टॉपिक vectors. vectors देखो, अगर मैं इसको इम्पोर्टेंट ना भी बोलूँ ना, वैसे तो खैर ऑब्वियसली इम्पोर्टेंट तो है ये, बट अगर मैं कुछ ना भी बोलूँ आपको तो आपने ऑलरेडी सुन रखा होगा, या तो किसी टीचर से अपने, या तो फिर अपने किसी सीनियर से, अपने किसी फ्रेंड से, या तो कि vectors बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, राइट। और आपने क्लास टेंथ तक इसका थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन भी ले रखा है, आपको पता है, आपको सेंस पता है कि vectors एक्चुअल में होता क्या है, है ना। vectors, स्केलर, आपको इसका आइडिया है। बट सच बताऊं, क्लास टेंथ वाला जो था वो बस एक ब्रीफ आइडिया था। अब जो आ रहा है ना क्लास इलेवन में, पूरा डिटेल में आ रहा है आपके पास, आपको एक्चुअल मतलब, मतलब, अब चलेगा पता वेक्टर का, ठीक है। तो वैसे तो यार थोड़ा समझ लो, टेंथ क्लास में रिवाइज कर लो कि फिजिकल क्वांटिटीज जो होती हैं वो दो टाइप की होती हैं। कौन कौन सी? स्केलर एंड वेक्टर। आपने क्लास टेंथ तक ये पढ़ा था कि स्केलर क्वांटिटीज वो क्वांटिटीज होती हैं जिसमें सिर्फ होता है मैग्नीट्यूड, जिसमें होता है सिर्फ और सिर्फ मैग्नीट्यूड, और वेक्टर क्वांटिटीज में मैग्नीट्यूड, मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों होता है। ऑलराइट, ये आपने क्लास टेंथ तक पढ़ रखा है। तो मतलब कुछ ऐसी क्वांटिटीज़ जो बिना डायरेक्शन के डिफाइन नहीं कर सकते जिन-, जिनको हम, वो vectors में आता था, और जो अपने आप में पूरा सेंस बनाती हैं सिर्फ मैग्नीट्यूड से ही, वो स्केलर में आपने पढ़ा था उनको। जैसे कि अगर हम बात करें, हम बात करें मास की, तो मास जो है अपने आप में पूरा सेंस बनाता है। जैसे अगर आप बोल रहे हो टेन के जी, किसी का मास अगर टेन के जी है तो उसका कोई डायरेक्शन नहीं होता, मास तो मास है। What is mass? Mass is amount of matter, तो उसका कोई डायरेक्शन नहीं होता कभी भी। लेकिन ऑन द अदर हैंड अगर हम बात करें वेट की, <clears throat> वेट की, तो वेट का प्रॉपर डायरेक्शन होता है आपका, है ना। जैसे अगर कोई बंदा कहीं खड़ा हो रखा है तो अर्थ जो उसे नीचे खींच रही है, आपको पता है फॉर्मूला क्या होता है, W is equal to M into G, mass into gravity. तो अर्थ जो इसे नीचे खींच रही है तो अर्थ हमें ऑब्वियसली नीचे खींचती है ना, ऊपर तो भेजती नहीं कभी भी। तो डायरेक्शन क्या होगी वेट की? डायरेक्शन भी डाउनवर्ड डायरेक्शन ये हो जाएगी, क्योंकि जी की डायरेक्शन क्या है, डाउनवर्ड है। जिस साइड डायरेक्शन होती है एक्सेलरेशन की, उसी साइड डायरेक्शन होती है फोर्स की भी। तो एक तरह से फोर्स तो है, और फोर्स जो होता है वो किस में आता है, वेक्टर में आता है, ठीक है। तो ये, ये सब तो आपने क्लास टेंथ में पढ़ रखा है, लेकिन आपको सच बताऊं मैं, वेक्टर इतना सिंप्लीफाइड भी नहीं होता है। वेक्टर में कुछ और चीज़ें भी ऐड ऑन होने वाली हैं जो कि असली सेंस बनाती है वेक्टर का, कि कौन सी क्वांटिटी वेक्टर है और कौन सी क्वांटिटी आपकी स्केलर है, ठीक है। तो वो देखिए, वेक्टर एक्चुअल में आपकी वो क्वांटिटीज़ होती हैं, ये आपको याद करना है इसकी डेफिनेशन क्लास इलेवन के हिसाब से। वेक्टर वो क्वांटिटी होती हैं, पहली बात तो ठीक है हम मानते हैं कि डायरेक्शन तो उसमें है ही, तो वेक्टर वो क्वांटिटीज़ होती है इनकी डायरेक्शन होती है एक, है ना, मैग्नीट्यूड के साथ डायरेक्शन होती है एक, और साथ साथ में ये क्या करते हैं, ये ओबे करते हैं, vectors क्या करते हैं, ओबे करते हैं पैरेललोग्राम ऑफ वेक्टर एडिशन।
क्या बोला? Parallelogram law of vector addition. अब अजीब लग रहा होगा लेकिन बाद में आने वाला है, तब आपको डिटेल में समझाएंगे। अभी बस अब याद करते रहो that they obey parallelogram law of vector addition, ठीक है। हम्म, साथ साथ में आप बोल सकते हो दैट अगर दो वेक्टर ऐड हो रहे हैं तो वो कॉम्यूटेटिव होता है, A plus B is equals to B plus A होता है। तो ये सब चीज़ें वेक्टर में होती हैं। अगर ये चीज़ सेटिस्फाई हो रही है, इसका मतलब आपकी जो क्वांटिटी है जिसके बारे में आप बात कर रहे हो वो वेक्टर क्वांटिटी है। हम्म, ये आपको बताएंगे बाद में भी, अभी आगे आने वाला है ये parallelogram law of vector addition होता क्या है basically. I will tell you everything. अभी इतना समझ लो कि ये चीज़ होनी बहुत ज़रूरी है, तभी वो वेक्टर कहलाएगा, वरना वो वेक्टर नहीं कहलाएगा, सीधी सी बात है। हम्म, अब थोड़ा बहुत चलो अभी बता देता हूँ आप लोगों को मैं। जैसे अगर तुम ना स्केलर क्वांटिटीज़ को ऐड करना चाहते हो, if you want to add scalar quantity, तो बहुत आसान होता है ऐड करना। सिंपल सिंपल उनका एल्जेब्रिक सम कर दो। जैसे कि अगर <laughs> किसी का मास है दस के जी, किसी और बंदे का, अ, किसी बंदा तो खैर ज़्यादा कम हो जाएगा, किसी चीज़ का मान लो तुम मास है ट्वेंटी फाइव के जी, आपको इनका टोटल मास निकालना है, तो क्या करोगे, सिर्फ प्लस कर दो सिंपल, कितना आ जाएगा, पैंतीस आ जाएगा, थर्टी फाइव के जी सिंपल, बहुत आराम से। लेकिन अगर ना, अगर तुम किसी वेक्टर क्वांटिटी से डील कर रहे हो, if you are dealing with some vector quantity, तो फिर ऐसे नहीं होता बच्चों, ऐसे नहीं होता। फिर जैसे मानो इधर की तरफ कुछ फोर्स लगाया और, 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 और इधर भी कुछ फोर्स, तो इससे कुछ फोर्स लगा है ना, ऐ-, ऐसे डायरेक्शन में, तो इसको हम मान लेते हैं कि जो फोर्स है ये है टेन न्यूटन का फोर्स, और इसको हम मान लेते हैं कि ये है आपका ट्वेल्व न्यूटन फोर्स, ऐसा कुछ है। तो अगर आपको रिजल्टेंट फोर्स निकालना है ना, अच्छा इसमें ना वेक्टर में हम वर्ड यूज़ करते हैं रिजल्टेंट, जो आपका जो आंसर आता है ना उसको रिजल्टेंट बोला जाता है इसमें, जो उनको सम करके आएगा। तो आप जब आप रिजल्टेंट निकालना चाह रहे हो, इन दोनों वेक्टर का सम करना चाह रहे हो, उनको ऐड करना चाह रहे हो, तो आप टेन प्लस ट्वेल्व नहीं करोगे, क्योंकि वो तो क्या हो गया, वो तो सिंपल एल्जेब्रिक सम हो गया, जो कि स्केलर केस में होता है। इस केस में ऐसा नहीं करते हैं, इस केस में करने का तरीका अलग होता है। तो यही आपको समझा रहा था मैं कि इसमें आपने ऐसे बिल्कुल नहीं करना, तरीका थोड़ा अलग होगा। क्या होगा अभी आगे बताएंगे आपको। अभी बस इतना समझ लो कि वेक्टर के बाद डायरेक्शन होती है और वो ओबे करता है क्या, parallelogram law of vector addition, ठीक है। मतलब थोड़ा आपको हिंट तो मिल ही गया होगा कि इसको ऐड कैसे करना पड़ेगा, parallelogram law of vector addition से या फिर triangle law of vector addition से। अगर ये दोनों हो रहा है तो ठीक है, वरना नहीं है, वरना वेक्टर ही नहीं है। Clear? I hope you have understood this. ठीक, अब थोड़ा सा आगे चल लेते हैं हम लोग, बात कर लेते हैं कि यार आपके जो vectors हैं वो किस किस टाइप के हैं, या उससे पहले हम बात कर लेते हैं कि वेक्टर को आपको रिप्रेजेंट कैसे करना है, वेक्टर को आप कैसे रिप्रेजेंट करोगे। ओके, तो first of all representation of vector देख लेते हैं हम लोग। अगर आप वेक्टर को रिप्रेजेंट करना चाहते हो ना बच्चों, तो देखो बहुत ईजिली आप उसे रिप्रेजेंट करा सकते हो ऐसे। लाइक सपोज आपको कोई वेक्टर को शो करना है, आपको पता है कि वेक्टर के बाद मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों होती है, हम्म, तो आप क्या करोगे, आप ऐसे लाइन खींच दोगे ऐसे करके और एक एरो बना दोगे। एरो बनाओगे उस डायरेक्शन में जहाँ पे जो उस वेक्टर की डायरेक्शन है बेसिकली। जैसे आप ये दिखाना चाहते हो कि वेक्टर डायरेक्शन इधर है, तो आपने ऐसे एक लाइन बना दी, आपने ऐसे एक लाइन बना दी, ठीक है, और आगे से एरो हेड लगा दिया। तो ध्यान रखना, जहाँ से वेक्टर शुरू होता है, जहाँ से आपने वेक्टर शुरू किया, इसको ये वेक्टर की टेल बोल देते हैं, ठीक है। और जो ये वेक्टर का हेड है, इसे ये लोग क्या बोल देते हैं, वेक्टर का हेड बोल देते हैं। ये लोग क्या, हम लोग, सब लोग, है ना। तो ये टेल है और इसका हेड है। हम्म, अब ये जो इसकी लेंथ है ना बच्चों, यहाँ से यहाँ तक लेंथ, ये जो लेंथ है इस एरो की, it is nothing but the magnitude of the vector. ये क्या है, वेक्टर का क्या है, मैग्नीट्यूड है, उसकी न्यूमेरिक वैल्यू जो होती है बेसिकली। जैसे कि 10 न्यूटन है, 20 न्यूटन है। अगर ये ऐसे मान लो कि ये 20 न्यूटन है, अगर ये 20 न्यूटन है तो अगर आपको 10 शो करना है सेम डायरेक्शन में, तो आप क्या करोगे, इसका जस्ट आधा बना लोगे, जस्ट इसका आधा कर दोगे आप। तो अगर ये 20 न्यूटन है तो इसका मतलब ये 10 न्यूटन होगा। इस तरह चलता है हमारा standard. I hope you are getting everything. तो ये रिप्रेजेंटेशन, ये तरीका है वेक्टर को शो करने का। ऑलराइट, ऐसे करके आपको लाइन खींचनी है, उसकी जो लेंथ होगी उसका मैग्नीट्यूड शो करेगा, उसका जो एरो का जो डायरेक्शन है, मतलब जो ऐसे दिखा रहा है ना आपको इस साइड, तो ये इसकी वेक्टर की डायरेक्शन हो जाएगी कि इधर इस साइड इसकी डायरेक्शन है वेक्टर की, है ना। आपको पता है वेक्टर पे डायरेक्शन तो पक्का होती होती है, तो ये है इसकी डायरेक्शन। क्लियर। इसको हम बोलते हैं टेल, इसको हम बोलते हैं हेड। हम्म, ओके, ये आपका एक तरह से स्टार्टिंग पॉइंट बोल सकते हैं इसको, इसको टर्मिनेटिंग पॉइंट बोल सकते हैं। ऐसे भी ठीक चल सकता है आपका, ठीक है, ऐसे भी आप बोल सकते हो। नाउ वन मोर थिंग, इसके साथ साथ लगा तो एक और चीज़ सीख लो कि क्या होता है आपका नेगेटिव वेक्टर, क्या होता है आपका नेगेटिव वेक्टर। तो देखो नेगेटिव का मतलब क्या बना, नेगेटिव का सेंस क्या बना, लाइक सपोज आपको नेगेटिव ट्वेंटी न्यूटन शो करना है, तो अगर ये पॉजिटिव ट्वेंटी न्यूटन है तो negative twenty newton just same length का उल्टी डायरेक्शन में हो जाएगा। इसका मतलब बनेगा minus twenty newton, minus twenty newton, ठीक है। तो नेगेटिव पॉजिटिव का ये डिफरेंस होता है। एक डायरेक्शन अगर आप पॉजिटिव मान रहे हो तो उसके जस्ट उल्टी डायरेक्शन नेगेटिव हो जाएगी, ठीक है। और हाँ, आपको बता दूं मैं, ऐसे कोई जरूरी नहीं कि आपको इस साइड इस साइड करना है, आप कहीं भी कर सकते हो वेक्टर की डायरेक्शन। जैसे आप ऐसे कर सकते हो, क्या दिक्कत है, आप ऐसे कर सकते हो, क्या दिक्कत है, कैसे भी कर सकते हो, मर्जी आपकी हो तो कोई दिक्कत नहीं हो। तो उस पर्टिकुलर केस के लिए आप अपने हिसाब से चीज़ों को सेट कर सकते हो। बस आपको ये ध्यान रखना है कि ये जो इसकी लेंथ है ये शो कर रहा है मैग्नीट्यूड और ये एरो शो कर रहा है उसकी डायरेक्शन, <clears throat> ठीक है। तो आई होप <coughs> सेंस बन रहा है, आपके बात समझ में आ रही है। थोड़ा सा आगे चल लेते हैं हम लोग। अब बात कर लेते हैं कि क्या होते हैं आपके इक्वल vectors. इक्वल vectors क्या होते हैं। देखो बच्चों, आपको शायद आइडिया तो लग ही रहा होगा, इक्वल वर्ड पे ज़रा फोकस करो। इक्वल मतलब एकदम बराबर। ऐसे वेक्टर, ऐसे वेक्टर जिनका हम कह सकते हैं कि मैग्नीट्यूड Magnitude as well as as well as direction बिल्कुल सेम हो सेम हो, ठीक है? Magnitude as well as direction same हो बिल्कुल, उन्हें क्या बोलेंगे हम? इक्वल वेक्टर बोलेंगे। We will call them equal vectors. The vectors having same magnitude as well as direction are known as equal vectors. Simple, एकदम आसान है। जैसे कि ये ट्वेंटी न्यूटन है तो इसके बगल में एक और वेक्टर बना दूं मैं ट्वेंटी न्यूटन का, तो दोनों इक्वल vectors हो जाएंगे। They will be termed as equal vectors. Right, I hope समझ में आ रहा है। तो देन आफ्टर दैट आप बात कर सकते हो कोलीनियर वेक्टर की। कोलीनियर vectors, कोलीनियर vectors, ये भी देखो नाम से आइडिया लग रहा है आप, आपको। कोलीनियर, कोलीनियर एक लाइन पे आने वाले, एग्जिस्ट करने वाले vectors. जैसे कि ये ट्वेंटी न्यूटन है, इसके जस्ट आगे मैं ऐसे करके एक और वेक्टर बना दूं। अब देखो इसमें ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं कि आपने बिल्कुल ट्वेंटी न्यूटन बनाना है, क्योंकि मैं बात कर रहा हूँ कोलीनियर की, मैं इक्वल की बात तो कर ही नहीं रहा। तो अगर ये ट्वेंटी न्यूटन नहीं कुछ और हो सकता है, ये थर्टी न्यूटन हो सकता है, कुछ और हो सकता है, थर्टीन ट्वेंटी फिफ्टी, जो जो करना है करो, ट्वेंटी पर हो सकता है, ऐसी बात नहीं है। लेकिन मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि अगर वो सेम लाइन पे हैं तो we can call them collinear vectors, ठीक है। The vectors which lie on the same line, ठीक है, या फिर on the same path is known as, या are are known as collinear vectors, ठीक है। अगर वेक्टर आपके क्या क्या हैं, सेम लाइन पे हैं या सेम पाथ पे हैं, तो we can call them collinear vectors. The vectors which lie on the same line और on the same path are known as collinear vectors, ठीक है। आप साथ साथ लिखते रहिए चीज़ों को, आपको एक्सप्लेन भी कर रहा हूँ और आपको बोल भी रहा हूँ, आप लिखते रहिए। देन आफ्टर दैट कोलिनियर के बाद नेक्स्ट आप एक और देखो, आप बोल सकते हो कोप्लेनर, यस, को इससे थोड़ा सा लिंक करता है ना, coplanar vector, coplanar vectors, okay. तो देखो क्या होते हैं आपको कोप्लेनर वेक्टर, वो वेक्टर जो कि एक प्लेन पे लाई करते हैं। प्लेन क्या होता है बच्चों, प्लेन क्या होता है? देखो अगर सिर्फ आप ऐसे ऐसे मूव कर सकते हो, ऐसे ऐसे, वो तो वो तो वन डायमेंशनल हो गया है ना, एक लाइन वन डायमेंशनल होती है। हम्म, अगर आप ऐसे ऐसे और ऊपर नीचे दोनों जगह जा सकते हो तो वो उसे, उसे हम प्लेन बोल देते हैं। जैसे कि अगर आप बात करो, आपने पढ़ रखा है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, ये होता है एक्स एक्सिस, ये होता है वाई एक्सिस, तो आपने पढ़ा था, इसे क्या बोलते हैं हम, we call it Cartesian plane. I hope you remember, इसे कार्टेशियन प्लेन बोलते हैं। तो प्लेन मतलब जैसे कि ये बोर्ड है, प्लेन तो है बेसिकली, ये फ्लैट सरफेस है ऐसे करके, इसमें देखो ऐसे जा सकता हूँ मैं और ऐसे भी जा सकता हूँ, तो it's nothing but a plane. जैसे अगर आप कुछ नोट्स बना रहे हैं, आप लोग नोट्स बना रहे हैं ना, आई होप बना रहे होंगे, तो जो नोट्स आप बना रहे हैं तो आप ऑब्वियसली अपनी नोटबुक में ऐसे लिख रहे हैं, आप ऐसे ऐसे भी लिख सकते हैं, तो वो भी एक प्लेन हो जाएगा, that is also a plane.
ठीक है, आपकी जो मोबाइल स्क्रीन है, जो कंप्यूटर स्क्रीन है, वो भी एक प्लेन है, ऐसे प्लेन है, ठीक। तो ये टू डी में आता है बेसिकली। और थ्री डी क्या होता है, थ्री डी से दुनिया है, दिस दुनिया इज़ थ्री डी, हाँ ये दुनिया थ्री डी होती है आपकी। तो कोप्लेनर वेक्टर वो vectors होते हैं जो लाई करते हैं, vectors which lie on the same plane, या इन बोलना चाहिए तो इन द सेम प्लेन। ऐसे वेक्टर जो कि एक प्लेन के अंदर लाई करते हैं, एक प्लेन में एग्जिस्ट करते हैं, उन्हें हम बोलते हैं coplanar vectors, we call them coplanar vectors, ठीक है। और अगर आपको एक, अ, बताएँ चीज़ इंटरेस्टिंग, तो दुनिया के सारे के सारे वेक्टर ना, मतलब सारे के सारे, अगर हम बात करें दो vectors की, तो दुनिया के दो वेक्टर हमेशा कोप्लेनर ही होते हैं। दुनिया के दो वेक्टर हमेशा कोप्लेनर ही होते हैं, ध्यान रखिएगा। चाहो तो आप खुद थोड़ा सा गेस कर सकते हो, जैसे यहाँ पे कुछ है मेरे पास, चलो ये देख लो। जैसे मान लो कि ये, ये एक वेक्टर है, एक एक वेक्टर है, और दूसरा वेक्टर देखो मैं ऐसे कर दूँ इस डायरेक्शन में, ऐसे कर दूँ, देखो बच्चों ये ना कोप्लेनर वेक्टर है, ये देखो ये इस प्लेन में लाई कर रहे हैं ऐसे करके ना, एक प्लेन है ना ऐसे करके, इट्स अ प्लेन। अगर मैं इनको ऐसे कर दूंगा तो अब, अब इस प्लेन में लाई कर रहे हैं। मतलब कहने का मतलब है कि दो वेक्टर में सब एक ही प्लेन में लाई करते हैं, चाहे कैसे बना लो, टेढ़ा मेढ़ा जो बनाना बना लो, बस उसका सब प्लेन एडजस्ट हो जाएगा ऑटोमेटिकली। हाँ, अगर तीन vectors होंगे तब कुछ कह सकते नहीं, फिर तो डिपेंड करता है वो, फिर आपको थोड़ा देखना पड़ेगा। लेकिन दो वेक्टर तो हमेशा ही कोप्लेनर होते हैं, तीन हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते, we don't know, we can't say anything about it, but दो वेक्टर तो हमेशा कोप्लेनर होंगे, ये गारंटी है, ठीक है। I hope it's clear to you, ठीक है। तो देन आफ्टर दिस, अच्छा मैं इसको थोड़ा साफ करता हूँ। ओके, अब बात कर लेते हैं हम लोग पैरेलल वेक्टर की। पैरेलल vectors, पैरेलल vectors, अगर बच्चों दो vectors पैरेलल हैं, इसका मतलब क्या होता है, देखो जैसे कि अगर एक वेक्टर ऐसा कुछ है इन दिस डायरेक्शन, तो दूसरा वेक्टर जो होगा ना इसके पैरेलल होगा। अब इसके पैरेलल देखो ये पॉसिबल है, इसके पैरेलल है, है ना, इनफैक्ट ये भी इसके पैरेलल है, these two vectors are parallel. हम्म, इसमें इसका मैग्नीट्यूड सेम हो या ना हो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उसके बारे में बात हम नहीं कर रहे हैं अभी, हम सिर्फ बात कर रहे हैं कि दोनों का जो, अ, डायरेक्शन है वो तो एक तरफ होना चाहिए और एक दूसरे के पैरेलल होने चाहिए, ठीक है। तो इनको क्या बोलेंगे हम, पैरेलल vectors बोल देंगे, राइट। अगर देखो उल्टा होगा तो फिर उसे एंटी पैरेलल बोल सकते हैं हम, अगर ऐसे उल्टे डायरेक्शन में जाए तो उसे एंटी पैरेलल वेक्टर बोल देंगे, that they are anti parallel vector. हम्म, और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, vectors में ना आप ना पैरेलल शिफ्टिंग कर सकते हो, parallel shifting is totally allowed. Like suppose आप क्या कर रहे हो, जैसे एक वेक्टर ये है और एक वेक्टर मान लो ऐसा कुछ है, और आप इन दोनों वेक्टर को ऐड करना चाह रहे हो, you want to add these two vectors, तो आप ना इस वेक्टर को उठा के इधर शिफ्ट कर सकते हो। You can actually shift this vector here like this. अब देखो मैंने क्या किया, मैंने एंगल तो चेंज नहीं किया ना, एंगल तो सेम सेम है, है ना। मतलब एंगल देखो कैसे चलता है पता हमको, जैसे कि ये वेक्टर है, ये तो हॉरिजॉन्टल है, ये भी हॉरिजॉन्टल है, बट ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं कि वेक्टर इस, इस तरह से हॉरिजॉन्टल हो, क्या पता वेक्टर आपके ऐसे इंक्लाइंड हो, एक ये, और एक ये। अब देखो दोनों हैं तो पैरेलल ही, तो हमें कैसे चल रहा है पता कि पैरेलल है। अगर मैं देखो ऐसे एक हॉरिजॉन्टल लाइन बनाऊँ समथिंग लाइक दैट, तो हमें दिख रहा है कि ये एंगल और ये angle, these two angles are equal. तो इस तरह से हमको पता चलता है कि वेक्टर क्या है आपके पैरेलल है। ओके, एंटी पैरेलल केस में क्या हो रहा है, जस्ट उल्टे एक दूसरे के, एक दूसरे के इस तरह से अपोजिट डायरेक्शन को जा रहे हैं। हम्म, अब जब आप इसे आगे पढ़ोगे तो आपको चलेगा पता कि इनके बीच में जो एंगल होता है वो ज़ीरो बन रहा होता है और इनके बीच में एंगल बन रहा होता है वन एटी डिग्री। ठीक है, ये सब आगे बढ़ने वाले हैं, तो एकदम, अ, रिलैक्स होके, चिंता फ्री होके, बस जितना बताया उतना आप दिमाग में फिल करते रहिए, ये सब चीज़ आगे क्लियर होने वाली है आपको। हम्म, now after this let's discuss zero vector. Zero vector के बारे में बात कर लेते हैं कि ज़ीरो वेक्टर क्या होता है। अच्छा, zero vector is also known as null vector, null vector. ठीक है, थोड़ा बहुत आप लोगों को शायद आइडिया लग रहा होगा ज़ीरो और नल वर्ड को देख के कि ज़ीरो वेक्टर या फिर नल वेक्टर वो वेक्टर होता है जिसका कुछ भी मैग्नीट्यूड नहीं होता। A vector which has no magnitude, which has no magnitude, और we can say that which has zero magnitude. बात तो बराबर है ना, चाहे ज़ीरो बोल लो या नो बोल लो, या तो मतलब इस पर मैग्नीट्यूड होता ही नहीं है। और अगर हम बात करें डायरेक्शन की, तो डायरेक्शन इसकी होती है arbitrary direction, it has arbitrary direction, मतलब कि कुछ श्योरिटी नहीं है, किधर भी हो सकती है, वी डोंट नो, है ना, किधर भी हो सकती है, कहीं भी इसकी डायरेक्शन जा सकती है। इसका भी यूज़ आगे होने वाला है, क्योंकि अभी तो ये इतना क्लियर हो नहीं पाएगा कि भाई ये किस लिए यूज़ कर रहे हैं, इसका मतलब क्या है, जब ना इस पर मैग्नीट्यूड है और डायरेक्शन पता नहीं कहाँ जा रही है, तो क्यों यूज़ कर रहे हैं इसको। तो इसका आंसर आपको आगे मिलेगा जब आपको मैं, अ, क्रॉस प्रोडक्ट वगैरह बताऊँगा। हम्म, मतलब ये बेसिकली मल्टीप्लिकेशन में काम आता है। फिलहाल अभी आप इसको याद करते रहिए और जितना बताया जा रहा है उतना चीज़ों को कंज्यूम करते रहिए बस, हाँ, बाकी सब कुछ धीरे धीरे क्लियर होने वाला है आपको। ऑलराइट, कॉपी कीजिए। अगले वीडियो में आपको बताएंगे कि कैसे हम vectors को ऐड करते हैं और देन बताएंगे सब्ट्रैक्ट कैसे करते हैं। हम्म, आपके दो टाइप की, अ, टेक्निक्स होती हैं, एक तो ग्राफिकल अप्रोच है और एक आपकी मैथमेटिकल अप्रोच है, जिसे हम बोलते हैं एनालिटिकल मेथड। हम्म, तो आपको दोनों बताएंगे, तो तब तक पढ़ते रहिए और जितना बताया गया है उसको अच्छी तरह से याद कीजिए। Okay, bye bye, take care, have a nice day.